आप देखे यही वो बस है आप देखे न्यू डेटिंगे मादिम से एस्क्रियूसिव फूटेज वही यही वो बस है जो 6 वजे की फूटेज यहाँ पर देख सकते हैं और 10 मिनट के बाद यह हासा होता है हम ग्राउंड जीरो पर इस वक्त हैं शिव खोड़ी की यह जगह जहां से वो बस शरधालों से भरिव इसी रास्ते से आ ले थी और यहाँ पर तीखा मोड है आपको यह काच दिखाएंगे यही पर घात लगाकर बैठे दो आतंकियों निनकाब पोश आतंकियों ने करके गैसे हम वहाँ से निकले तो ठीक आदे गंठे बार हमारी गाड़ी पर कुछ जैसे खारी मोना सा ऐसा फटाके फटाके से चूटा थूटा थूए हो गया और जीशिव से फूट गए उन कुछ से किड़ों भी हमारी काड़ी खाई में चली गई हो लोग यहां से खरार अपरेशन जो है वो कंप्लीट कर लिया गया यह रोड से करीब 200 फीट गहरी खाई में बस किरी है और बहुत बुरी हालत में शब रामत के के 10 शरधालों की मौत हो गई जबकि 32 शरधालों गंभी रूप से घाल हुए थे जमो कश्मीर पुलीस के जवान जो हो इस समय गणे जंगलों में जो हो किस तरीके से आतंकी घात लगा करके शुपे होंगे वो डूनने की एक कोशिश कर रहे हैं और जीब इनसान जो आपने कभी देखा ना हो आपको पहली बार देखा हो ऐसा को शक है पहले चांस हो जाए जमू कश्मीर के रियास्त में तिर्थे इत्रों से भरी बस पर गोली बारी की गई गोली लगने के बाद ड्राइवर ने संतुलन खो दिया और बस खाई मिजागिरी इस हमले में दस लोगों की मौत हो चुकी है और इस खबर पर बात करना जरूरी है क्योंकि वही सरकार है ये वही भारत है घर में घुसकर मारने वाला भारत जो इस बार भी हर गोली का हिसाब और चली अब आपको ग्राफिक्स के जरी समझाते हैं कि आतंकियों ने इस हमले को कैसे अंजाम दिया दरसल दर्शन कर लौट रहे श्रधालों की बस को आतंकियों ने तार्गित किया आतंकियों ने ड्राइवर को निशाना बनाया क्योंकि उन्हें पता था कि अगर काई बैठे आतंकियों ने 30-40 राउंड फायर किये ड्राइवर को गोली लगने के बाद बस बेकाबू हो गई और बेकाबू बस 200 फीट गहरी खाई में जाकि देगी किस रास्ते पाकिस्तान से जम्मू पहुंचे आतंकी कौन थे आतंकियों के मददगार कहां छिपे हैं बस पर हमला करने वाले दहशत घर जो बीते दस सालों में नहीं हुआ वो रियासी में तब हुआ जब शरधालों से भरी बस शिव खोडी से कट्रा जा रही थी लेकिन सवाल उरता है कि आखिर सुरक्षा बलों के नजरों से बचकर कैसे इस वारदात को अन्जाम दिया गया क्योंकि ये वो रास्ता है जहां 24 घंटे संगीनों का पहरा रहता है हम ग्राउंड जीरो पर इस वक्त हैं शिव खोडी कि ये जगह जहां से वो बस शरधालों से भरी इसी रास्ते से आ रहे थी और यहां पर तीखा मोड है आपको ये काच दिखाएंगे यहीं पर घात लगा कर बैठे दो आतंकियों निनकाब पोश आतंकियों ने ड्राइवर पर ओपन फायर किया और उसके बाद ड्राइवर जखमी हुआ और उसके बाद उसने काफी बस को संभालने की कोशिश की लेकिन संतूलन बिगडते ही बस गहरी खाई में जा गरी अब यह मौके पर हैं आप देख सकते हैं एफसल की टीम यहां पर पहुँची हुई है यह रोड से करीब 200 फीट गहरी खाई में बस गिरी है और बहुत बुरी हालत में शब रामत किये कि दस शर्धालों की मौत हो गई थी जबकि 32 शर्धालों गंभी रूप से घायल हुए थे साथ में अधिकारी मौके पर लगातार पहुच रहे हैं खुफिया सूत्रों के हवाले से पता चला है कि शर्धालों की बस पर हमला करने वाले आतंकवादी पाकिस्तान से आये थे जिन्होंने स्थानी सायोगी संगठनों के साथ मिलकर वारधात को अंजाम दिया जानकारी के मुताबिक बीते दिनों सांभाबाडर के जरीए लगभग एक दरजन पाकिस्तानी आतंकवादियों ने जम्मू में घुस्पेट की थी खुफिया एजेंसियों को कुछ electronic evidence भी मिले हैं जिनके आधार पर पता चलता है कि इन पाकिस्तानी आतंकवादियों ने अपने लोकल आतंकवादी नेटवर्क पी ए एफफ और टी आरेफ के आतंकवादियों से मदद लेकर ये हमला किया था इस हमले में कुछ इस्थानिय लोगों की भूम का भी सामने आ रही है जानकारी के मताबिक बीते दिनों सामबा बॉर्डर के जरिये एक दरजन पाकिस्तानी आतंक्यों ने जम्मू में घुसपैट की थी खोफिया विभाग को कुछ electronic evidence भी मिले हैं जिनसे पता चलता है कि पाकिस्तानी आतंक्यों ने Local Terrorist Network People's Anti-Fascist Front और TRF के आतंक्यों से सहता लेकर ये हमला किया था इस हमले में कुछ लोकल लोगों की भूमी का भी सामने आ रही है माता जी, आज भी गे थे क्या जंगल में? आज भी गे थे आज गए ठे तो ट लगए से लेके लिए गे लिए निके शोटे चोटे बच्चे लेगे गे गे ते अच्छा अब रुटीन में जाते हो कभी आपको ऐसा लगा कि कोई आजीब इनसान जो आपने कभी देखा ना ह ापको पहली बार देखा हो ऐसा कोई शक मैं कोई नहीं पार रहाईन्न देखो पया आपकर कार्मेटारी हैंदे उड्रह कर आफ कोई द्law अट mahal VI था कहा इन गुण भाउदे हैं जै क्या है अवरी था क्या अबिज का अवार रिसमा। यही वजह है कि जहांच एजंसिया लगातार आतंक्यों की तलाश में जोटी है क्योंकि छिपे हुए आतंकी किसी और बड़ी वारदात को भी अन्जाम दे सकते हैं और चलिए एक बार आपको ग्राफिक्स के जरीए बताते हैं यह हमला कब कहा पर और कैसे हुआ जिसमें दस सिवीलियन्स ने अपनी जान कवा दी रियासी जम्मू कश्मीर में यह हमला हुआ रविवार की शाम 6 बचकर 15 मिनट पर तारगेट पर कौन था वो भी आपको बताते हैं तीर थियात्रों से भरी हुई एक बस तारगेट पर थी नुकसान जो हुआ है दस लोगों की मौत हुई है तीस से ज़ादा जक्मी है जिनमें कई लोग यूपी के फे हैं हमला करने वाले आतंकियों का सरगना कौन है वो भी आपको बताते हैं लशकरे तैबा इसका सरगना बताया जा रहा है बीते दस सालों में सिवीलियन पर हुआ ये सबसे बड़ा तंकी हमला है यही वज़व है कि जांच एजिंसिया इस मामले को हर एक एंगल से खंगाल रही है पूरे इलाके को जवानों ने घेर लिया है ड्रोन, हेलिकॉप्टर और पैदल, कॉम्विंग के जरिये आतंकियों की तलाश की जा रही है हमले से ठीक पहली CCTV फोटेज को भी जाचा जा रहा है और कोशिश है कि जल्द से जल्द उन काईरों को पकड़ कर हिसाब बराबर किया जाए उन्होंने श्रदालों से भरी बस को निशाना बनाया और दूसरी तरफ सूत्रों के हमाले से खबर कि एनाईये जंबो कश्मीर के रियासी में हुए आतंकी हमले की जाच करेगी खबर ये भी है कि एनाईये के एसपी स्तर के अधिकारी की एक टीम मौके पर पहुँच चुके है न्यूजेटिंग के पास आतंकी हमले से चंद मिनट पहले का एक CCTV फुटेज भी है जिसमें वो सफीद बस साफ ने जरा रही है जो श्रदालों को वैशनल देवी लेकर जा रही थी अभी न्यूजेटिंग की टीम के पास exclusive access है उस फुटेज का जिसमें जो जिस बस को निशाना बनाया गया है आंतरवादियों के तरफ से उसकी फुटेज आप देख पाएंगे ये छे बज़े छे बज़े के 10 मिनट पे ये हासा हुआ है और छे बज़े की ये फुटेज है जिसमें उस बस को आप देख सकते हैं कि यो जो बस है वो शिव खोडी से कटरा जा रही थी आप देखें यही वो बस है आप देखें न्यूजेटिंग के मादिम से exclusive फुटेज वही यही वो बस है जो 6 बज़े की फुटेज यहाँ पे आप देख सकते हैं और 10 मिनट के बाद ये हासा होता है और ये शिव खोडी से कटरा की तरफ जो है ये बस जा रही थी जब घात लगा के कुछ आंतकवादियों ने इस बस को निशाना बनाया और रिपोर्ट के मता अब जब ड्राइवर को हिट हुआ और ये बतायाता है कि ड्राइवर को बुलिट हिट हुई है उसके बाद ड्राइवर का जो नियंतरन था उस बस पे हट गया और साथ महीं जो खाई थी उसमें बस जा गरी जिसके बाद भी आंतकवादी नहीं रुके उसके बाद भी जा रहे थी और कैसे इतनी बड़ी वार्दात हुई दरसल शिव खोड़ी गुफा के दर्शन करके श्रधालू लौट रहे थे तब यह हमला हुआ कट्रा जारकी बस पर आतंकियों ने गोली बारी की और घात लगाए बैचे आतंकियों ने 30 से 40 राउंड फाय किये ज्राइव जंगलों के बीच सबसे बड़ा तलाशी अभियाद लशकर के दरिंदों को तलाशने में जुटी टीम ड्रोन से तलाशी कब तक छिपेंगे आतंकि जंबू कश्मीर के रियासी में जिस जगह पर आतंकियों ने वारदात को अंजाम दिया है वहाँ सैक्रो किलोमीटर के एरिया में विशाल जंगल है और अब इसी जंगल के चप्पे चप्पे को तलाशने के लिए ड्रोन का सहरा लिया जा रहा है जमो कश्मीर पुलीस के जवान जो हाँ इस समय गने जंगलों में जो हाँ किस तरीके से आतंकी घात लगा करके शुपे होंगे वह डूनने की एक कोशिश कर रहे हैं ये ड्रोन जो हो काफी जादा इस समय लाबदायक साबित हो रहा है सुरक्षा जंसीस के लिए ये सुरक्षा जंसीस लगा था जो हाँ जिस एरिये में आतंकियों ने जो था वो हमला किया था जिस मोड पर हमला किया था उसी पूरे एरिया को जो हो इस समय जांच रहे हैं यह जो इलाका आपको मेरे वीजे दिखाने की कोशिच कर रहे हैं यह इलाका जो हो रंसू कंडा का इलाका है जहां पर यह आतंकी बादात को कल छाम को जो हो आतंकियों की तरफ से अंजाम दिया गया था जानकारी के मुताबिक जिस पैटन पर ये हमला अंजाम दिया गया वो लशकर के सयोगी संगठनों की ओर इशारा कर रहा है आशंका जताई जा रही है कि इस वारदात को नकाब पोश हमलावरों ने अंजाम दिया था जिनकी तादात 3 से 4 की हो सकती है लेकिन उन्हें इन घने और विशाल जंगलों में ढूनना रेत में सूल ढूनने जैसा है इसलिए हाइटेक तकनीक के जर्ये सुराग तक पहुशने की कोशिश हो रही है त्रनेत्र अल्टराडोन भी इसी तलाशी अभियान में लगाया गया है